Hello and namaste friends, welcome back to our channel Indian mom with kids. Hey friends, आज हम बिना ईस्ट के tandoori parcels बनाएंगे जो बहुत ही हेल्दी बनने वाले हैं और यमी बनने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है, वन फोर्थ कप मैंने मैदा लिया है, नमक डाला है, थोड़ी सी चीनी डाली है, इसमें बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा डाल के डाला है और दही डाल के हम इसका एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल डाला है और इसको अच्छे से मसलते हुए डो को रेडी करेंगे। अब हम अपने डो को 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अच्छे से ढक के रखना है हमने इसको। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने इसमें एक कप पनीर लिया है बारीक कटा हुआ, प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, इन सबको मैंने बारीक काट लिया है। अब मैंने इसमें नमक, oregano, chaat masala, chilli flakes, white mayonnaise, tandoori mayonnaise और टोमेटो केचप डाला है, स्वीट कॉर्न डाले हैं। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो चिली फ्लेक्स थोड़े से और डाल सकते हैं, मैंने बच्चों के लिए कम ही डाला है। अब हम चलिए अपने डो को देखते हैं। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट और तैयार है हमारा। अब हम चकले पे थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और इसके आटे के पेड़े बना के हम एक रोटी, मीडियम साइज़ की रोटी बना लेंगे। हमने रोटी को ना ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला, मीडियम साइज़ रखना है। इस तरह से दोनों साइड से हम इसको मोड़ेंगे, नीचे से भी मोड़ देंगे और जो हमारी स्टफिंग थी बीच में हम उसको डाल देंगे और एक पार्सल्स की शेप दे देंगे। यहाँ पे मैंने ये पानी लगा के थोड़ा सा इनको चिपका दिया है आपस में। अब बस इसी तरह से हमने पेड़े बनाने हैं, रोटी बनानी है और अपने सारे पार्सल्स को रेडी कर लेना है। ये देखिए बीच में इस तरह से स्टफिंग भरनी है हमने और पानी की हेल्प से हमने इसके कोनों को चिपका देना है। ये देखिए मैंने इसी तरह से अपने सारे पार्सल्स रेडी कर लिए हैं। अब इनको ऊपर से हम ब्रश की हेल्प से घी या ऑयल लगा देंगे। मैंने यहाँ पे घी लगाया है। मैंने यहाँ पे अवन और एयर फ्रायर दोनों में इनको बनाया है। अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो आप कढ़ाई में नमक डाल के स्टैंड रख के ढक के बना सकते हैं, बहुत आसानी से बन जाएंगे। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.